अब यह पर नानी चाहिया, मंदर का धोल है वो बज़ेगा सिर्फ उन्हों ने कहा कि यहाँ पर सिर्फ मंदर का धोल बज़ेगा मंदर के धोल का क्या मतलब है? क्यों कह रहे हैं वो ऐसा? तो दरसल हमारी यहाँ पहाडों में धोल दमाओ मसकबाज होता है यह हमारी पहाडी संस्कृती के सबसे बेसिक वाद्य यंत्र है और हर शुबकारे पर इन्हें बजाया जाता है हमारी यहाँ जागर परंपरा भी है जो हर परिवार या गाओं के अपने सिस्टम से चलती है जिसमें देवी देवताओं का आवहन किया जाता है और इस ढोल दमाओं की पवित्रता का अंदाजा आप इस बात से लगाईए कि उस समय जब देवी देवताओं प्रकट होते है यानि किसी दूसरे इंसान पर जब वो मैनिफेस्ट होते है यह अब आप वो हॉरर फिल्मों वाला पोजेशन या पोजेस कर लिया वो मत उससे कंफ्यूज मत करिएगा बलकि अगर आपने कांतारा फिल्म देखी है तो उसमें जब धार्मिक आयों जिनमें देवता को आपने प्रकट होते हुए देखा है ठीक वैसा ही कॉंसेप्ट है हमारे पहाडों में देवी देवता जो है वो हमारे स्थान देवता होते हैं कुल देवता हैं, ग्राम देवता हैं जिनमें नरसिंग भगवान है, खडगधारणी भगवती हैं नागरजा है, शेतरपाल है, राज-राजेश्वरी, भुवनेश्वरी, बालकुमारी देवी ये सब देवता प्रकट होते हैं और मैंने सिर्फ कुछ देवताओं की नाम लिए है संख्या में ये और भी है तो ये सब देवी देवता सिर्फ और सिर्फ इसी ढोल और दमाओं पर नाचते हैं अब यहां इस नाच को आपको परफॉर्मेंस वाला नाच मत समझेए ये नाच मैनिफेस्टेशन है ये नाच डिवाइन है ये नाच उर्जा का संचार है और ये नाच एक दिव्या अशिरवाद है और वो व्यक्ति जो ये धोल दमाओं बजाता है कई बार दूर्वा भी आर्पित की जाती है फिर डख्षना चढ़ाई जाती है और फिर धोल दमाओं बजाने वाले जागरी की बात देवताओं के लिए एक प्रकार की कमांड होती है तो ये जो मैंने आपको एक खाका खीचा अभी ये बहुत बेसिक बाते हैं इस परंपरा के बारे में बहुत बेसिक बताया ताकि देश-घ्र में जहां सभी लोग मेरा विडियो देख रहे हैं वो ये समझ पाए कि हम पहाडियों को इस वक्त पीड़ा क्यू हो रही है किदारनात में ये सब देखते है मेरे बाबा के धाम में अगर कोई धोल बजेगा तो वो मंदर का डेडिकेटड धोल डमाओं होगा ये तरह का प्रोटोकॉल है सेकडों वर्षों की ये परंपरा है इस तरह से सोशल मीडिया की आंदी में हम इस परंपरा को उड़ने नहीं दे सकते और इसी लिए इन सभी vloggers और influencers से मेरी हाथ जोड़कर प्राटना है कि चलिए जिस बात की पहले आपको जानकारी नहीं थी आप इस सब करते चले गए लेकिन अब कम से कम आगे से मत करिये अगली बार जिस दिव्वे स्थान की यातरा कर रहे हैं पहले वहां के स्थानिय बिलीफ्स और परंपराओं की study करिये और फिर अपनी यातरा को यातरा की तरह करिये और यहां एक और बात जरूरी है जब मैं यह उत्सव रूपी भीड देखती हूँ न तो पते इसका सबसे बड़ा नुकसान मुझे क्या दिखाई देता है जो हकदार हैं, जो deserve करते हैं, जिनका जाना बनता है जिनके लिए जरूरी भी है वो लोग या तो भीड की वज़ा से पहले ही जाना cancel कर देते हैं या फिर वहां पहुँच कर वो साधक जो आँखे बंद कर बाबा की उर्जा की अनुभूती और उनके साथ एकात्म को अनुभव करना चाहते हैं उनका spiritual experience भी ये influencers बरबाद कर रहे हैं अब बात यहां सिर्फ influencers की भी नहीं है क्योंकि नासमजी अज्यानता और गंभीरता की कमी तो दिखती है लेकिन एक बात जिसे पिछले वीडियो के comments में काफी highlight किया गया वो ये कि गर्ब ग्रह से पूजा की तस्वीरें बिलकुल ban होनी चाहिए पिर चाहे वो प्रधान मंत्री हो, विपक्ष के नेता हो, किसी और राज्य के नेता हो, कोई भी हो PM हो, VIP हो, आम आदमी हो खैर आम आदमी को भला कहां ये सवभागी मिलता है कि आदे गंटे बैट कर गर्ब ग्रह के भीतर वो पूजा कर सके रुद्रा भिशेक कर सके, लेकिन देश के किसी भी प्राचीन और बड़ी मानिता वाले मंदिर में गर्ब ग्रह से पूजा की लाइव तस्वीर है, जो न्यूस चैनल्स में चलती है कि अलाना नेता ने पूजा की पूजा की और सिर्फ मंदिरी क्यों, अलग किसी दूसरे धार्मिक स्थल पर भी आप जा रहे हैं, तो जो पूजा की तस्वीर हैं, जहां पर कोई कर्म कांड किया जा रहा है, वो वीडियो प्रतिपंदित होने चाहिए, केडारनाथ हो या बनारस, इसकी जरुरत नहीं है, आप मंदिर के मुख्य गेट की तस्वीर चाहे, न्यूस चैनल्स और ट्विटर पेस्बुक पर डालिए, लेकिन आपने कैसे रुद्र अरभिशेक किया, कैसे साधना की, कितनी देर पूजा चली, कौन सा मंत्रो चार हुआ, ये देश को जानने की ज़रूरत नहीं है, ये क और उसका नतीजा इंस्पिरेशन के रूप में ये भीड है